तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से welcome है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। हम लोगों ने कल प्रधानमंत्री के बारे में पढ़ा था, आज उससे आगे को देखेंगे और इसमें हल्का सा आइडिया मैं आपको महान्यायवादी यानी attorney general of india का भी दे दूंगा। हालांकि वो सिलेबस में नहीं है, लेकिन उससे क्वेश्चन हमेशा आपको देख ही जाता है कहीं ना कहीं पॉलिटी वाला जो सेक्शन होता है कि महान्यायवादी किस आर्टिकल के तहत है, कौन नियुक्ति करता है, कौन होता है, वो वो हल्का सा लास्ट के एक दो मिनट उसको मैं बता दूंगा, आप लोग उसको नोट कर लेंगे, ठीक है। आने वाले वीक से हम लोग, मैं जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ, आपको एक या दो क्लासेज हिंदी के भी दूंगा और हिंदी की क्लास के टॉपिक अब हमें क्या करने होंगे, कवर करने होंगे। यानी हिंदी की क्लासेज वो स्कोरिंग सेक्शन है, बीस नंबर का पोर्शन है। हम लोग अगले हफ्ते से हिंदी पे भी वर्क करेंगे। शायद मैं सैटरडे संडे या फ्राइडे और सैटरडे को हिंदी की आप लोगों को वीडियो दूंगा। और कल आप लोगों को लाइव क्विज में आना है चार बजे। उत्तराखण्ड जिला सीरीज आप लोगों ने अगर तैयार की हुई है तो आप लोग उत्तराखण्ड जिला सीरीज के क्विज के साथ चार बजे सभी लोग जुड़ेंगे लाइव क्विज पे, ठीक है। और जैसा कि रोज़ कहता हूँ मैं आप लोगों से, अपना फीडबैक आपको एज ए क्लिप के रूप में देना है, मुझे टेलीग्राम पे सेंड कर देना। जो भी टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़े हैं, जो नहीं जुड़े हैं उसको मैं लिंक दे दूंगा नीचे कमेंट सेक्शन में, पहला कमेंट मेरा ही होगा, तो आप लोग वहाँ पे क्या करेंगे, मुझे क्लिप सेंड कर देना। आज की वीडियो में भी आपको अंत में क्लिप मिलेगी, तो वो एक आपका फीडबैक होगा। आप ऐसा जितने भी लोग जुड़े हैं आप लोग ऐसा करना है, ठीक है। देखिए हम लोग शुरुआत करते हैं नए, ये सब सिलेबस के टॉपिक हैं। केंद्रीय मंत्रिपरिषद यानी जो सेंटर का ग्रुप ऑफ मिनिस्टर होता है उसके बारे में हम पढ़ेंगे, और ये भी आपका उसने सिलेबस में दिया हुआ है। और सिलेबस में उसने राष्ट्रपति दिया है, उपराष्ट्रपति दिया है, प्रधानमंत्री दिया है, केंद्रीय मंत्रिपरिषद दिया है। हमारे चार टॉपिक इस चार क्लासेस में कंप्लीट हो जाते हैं। देखिए कुछ नहीं है, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर है, याद अभी मैं बताता हूँ। मंत्रिपरिषद अलग चीज़ होती है और मंत्रिमंडल अलग होता है, दोनों डिफरेंट हैं, ठीक है। यानी मंत्रिपरिषद होती है ग्रुप ऑफ मिनिस्टर, मंत्रिमंडल होता है जिसको Cabinate बोलते हैं आप लोग, ठीक है। वो दोनों डिफरेंट हैं, वो मैं आपको समझा दूंगा। सिंपल सी बात होती है, हमारे देश में इलेक्शन होता है, लोकसभा के इलेक्शन होते हैं, जिस पार्टी को सबसे ज़्यादा सीटें या जिसको बहुमत मिलता है, आधे से एक सीट ज़्यादा जिसको मिलती है उसकी सरकार बनती है। उसका एक नेता होता है, प्रधान नेता जिसको कहते हैं, वो उसका प्रधानमंत्री बनता है, और प्रधानमंत्री अन्य मंत्रियों के साथ एक क्या बनाता है, अपनी मंत्री परिषद का गठन करता है, ठीक है। कैसे होता है, क्या होता है, सब में हम लोग देखेंगे। और ये शासन को चलाने वाली सबसे बड़ी क्या होती है, संस्था होती है सेंट्रल लेवल। देखिए हम लोगों के देश में कौन सी व्यवस्था है, संसदीय व्यवस्था। कौन सी व्यवस्था है, संसदीय संसदीय व्यवस्था, ठीक। यानी हम लोगों के पास पार्लियामेंट्री सिस्टम है। इस सिस्टम पे मैंने क्या बताया था आपको, राष्ट्रपति जो होता है नाम मात्र का प्रधान होता है, कार्यपालिका का नाम मात्र का प्रधान, संवैधानिक प्रधान होता है, लेकिन वास्तविक शक्ति किसके पास होती है, प्रधानमंत्री और उसकी मंत्री परिषद में। ये कैसे होती है, हम कैसे कहते हैं, संविधान के अलग अलग जगह इसका वर्णन किया गया है, अलग अलग पॉइंट निकाल के मैं बताऊंगा। जैसे कुछ कल बताए थे, ऐसे आज भी आपको देखने को मिलेंगे। तो जो संसदीय व्यवस्था होती है इसमें मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन होता है, मंत्रिपरिषद होता है। तो आप ऐसे लिखोगे, संसदीय व्यवस्था में पूरा लिखना, संसदीय व्यवस्था में मुख्य कार्यकारी, मुख्य कार्यकारी एग्जीक्यूटिव, ठीक है, अधिकारी कौन होता है संसदीय व्यवस्था में? मंत्री परिषद होती है, यानी ग्रुप ऑफ मिनिस्टर इसको बोलते हैं, मंत्री परिषद। अब ये जो मंत्री परिषद होती है, इसका जो प्रधान होता है, इसका जो चीफ होता है, उसको कौन बोलते हैं? प्रधानमंत्री। यानी इस मंत्री परिषद के प्रधान को, यानी इसका जो प्रधान होता है वो कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर होता है, ठीक है, पीएम लिख दिया मैंने इसको। सिंपल सी बात, संसदीय व्यवस्था में मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन होता है? मंत्रिपरिषद होती है, जिसका प्रधान कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। जबकि राष्ट्रपति के पास क्या होते हैं? नाममात्र की शक्तियां होती हैं, वो हर चीज प्रधानमंत्री और उसकी मंत्रिपरिषद की सहायता व सलाह से करता है। यानी राष्ट्रपति को हर सलाह देना, सहायता देना किसका काम होता है? मंत्रिपरिषद का काम होता है। और राष्ट्रपति उसी के अकॉर्डिंग क्या करता है, अपना मतलब जो भी रूल रेगुलेशन या जो नियम बनाता है उन्हीं के सलाह व सहायता पे बनाता है। तो वो एक प्रकार की सरकार के हाथ की कठपुतली है। कौन? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति पद भले ही आपको संविधान का सर्वोच्च दिखेगा, लेकिन वास्तविक शक्ति प्रधानमंत्री और उसकी मंत्रिपरिषद पे होती है। राष्ट्रपति नाम मात्र का होता है, सरकार के हाथ की कठपुतली होता है, सरकार के इशारों पे चलने वाली क्या होती है, वो संस्था या बॉडी होती है, ठीक है। वो कैसे होती है मैं आपको सब समझाऊंगा। देखो, तो प्रधान कौन होता है इसका? प्रधानमंत्री होता है। भारत के संविधान में एक आर्टिकल है, आर्टिकल नंबर 74। देखिए आर्टिकल नंबर 74, इस आर्टिकल में क्या कहा गया है? इस आर्टिकल में ही ये बात बताई गई है कि एक मंत्री परिषद होगी जो जिसकी नियुक्ति कौन होगी, मतलब जो एक मंत्री परिषद होगी उसका वर्णन किया गया है, ठीक है। आर्टिकल 74 क्या बताता है मंत्री परिषद के बारे में। मंत्री परिषद, अगर आपसे कभी क्वेश्चन ये पूछता है, भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट है, भारतीय संविधान के कौन से आर्टिकल में मंत्रिपरिषद का ग्रुप ऑफ मिनिस्टर का वर्णन किया गया है, आप लोग बताओगे आर्टिकल नंबर 74 में, ठीक है। अब ये जो आर्टिकल नंबर 74 है ये मंत्रिपरिषद का है, और ये मंत्रिपरिषद का क्या काम होगा? राष्ट्रपति को सहायता व सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद होगी, जिसका प्रधान क्या होगा? प्रधानमंत्री होगा। तो मंत्रिपरिषद के नीचे एरो लिखो, ऐसे लिखो, राष्ट्रपति को सहायता व सलाह देने हेतु। साफ साफ संविधान ने लिखा है, राष्ट्रपति को सलाह प्लस सहायता देने हेतु, सहायता हेतु एक मंत्रिपरिषद होगी, जिसका प्रधान कौन होगा? इस मंत्रिपरिषद का प्रधान कौन होगा? प्राइम मिनिस्टर होगा, ठीक है, जिसको पीएम बोलते हैं। तो सिंपल सी बात, अगर क्वेश्चन पूछता है, बहुत से आपको यहाँ से क्वेश्चन सीखने को मिलेंगे। मंत्रिपरिषद का वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया? अनुच्छेद 74 में ये आता है। मंत्रिपरिषद का क्या काम होगा? राष्ट्रपति को सलाह व सहायता देने का कार्य होगा, जिसका प्रधान कौन होगा, प्रधानमंत्री होगा। और अगर क्वेश्चन ये पूछता है इसकी नियुक्ति वगैरह, ये सब मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, आप लोग इसको नोट कीजिए। अब देखिए जो प्रधान राष्ट्रपति को क्या करना होता है, इसके अलावा राष्ट्रपति के लिए ये मजबूरी होती है कि वो इस सलाह व सहायता पर ही काम करे, यानी राष्ट्रपति अपने मन से कुछ भी नहीं कर सकता है, उसको इसी मंत्रिपरिषद की सहायता व सलाह से काम करना होगा। जो भी सलाह दी होगी, जो भी सहायता दी होगी, राष्ट्रपति उसको करने के लिए बाध्य है, ठीक। अब देखिए वो कैसे बाध्य है वो आपको मैं बताता हूँ। देखिए अब आपने जैसे इतना लिखा, आपने उसी के नीचे लिखना है, ठीक है, यानी उसी के नीचे एरो करके लिखोगे, मैं ऊपर लिख लूंगा, आप लिखोगे राष्ट्रपति अपने कृत्य में ऐसे सलाह के लिए क्या होगा, बाध्य होगा, यानी ऐसे सहायता व सलाह पर ही कार्य करेगा। तो आप ऐसे नीचे को उसी के नीचे लिखोगे राष्ट्रपति, राष्ट्रपति ऐसी सहायता व सलाह पर ही कार्य करेगा, सहायता व सहायता व सलाह पर कार्य करेगा, सिंपल सी बात, पर कार्य करेगा, ठीक है। और ये नेसेसरी है, ऐसा नहीं कि वो नहीं करेगा। तो सीधे सीधे बात भारतीय संविधान का article 74 कहता है कि एक मंत्रिपरिषद होगी जो जिसकी सहायता पर राष्ट्रपति को सलाह व सहायता जिसका देने का कार्य होगा, और उसको क्या होगा, प्रधानमंत्री उसका प्रधान होगा, और राष्ट्रपति को ऐसी सहायता व सलाह पर कार्य करना होगा। ये तो संविधान कह रहा है, तो इसीलिए मैंने कहा कि राष्ट्रपति एक नाममात्र की बॉडी है, उसको किसकी सहायता व सलाह पर काम करना होता है, मंत्रिपरिषद और उसके प्रधानमंत्री की सलाह पर, ठीक है। अब देखिए मेन क्वेश्चन उठता है, क्या राष्ट्रपति ऐसी सलाह को मानने के लिए बाध्य है, क्या वो मजबूर है, वो मानेगा ही मानेगा? इसके लिए भी संविधान वर्णन करता है। वो कहता है कि अगर कोई सहायता और सलाह के लिए राष्ट्रपति के पास कोई मैटर भेजा जाता है मंत्रिपरिषद द्वारा, तो राष्ट्रपति को एक अधिकार दिया गया कि उसका पुनर्विचार के लिए भेजे कि एक बार विचार कर लो, कोई पॉइंट है इसमें चेंजेस भी कर लो, लेकिन अगर मंत्रिपरिषद उसको बिना चेंज किए, बिना पुनर्विचार करके सेकंड टाइम राष्ट्रपति के पास भेज दे, तो राष्ट्रपति मजबूर है उस बिल पे साइन करने के लिए। यानी संविधान ने एक व्यवस्था दी है कि राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए भेज सकता है, परंतु अगर पुनर्विचार के बाद दोबारा मंत्रिपरिषद ने उसे राष्ट्रपति को सौंप दिया तो राष्ट्रपति उसके लिए बाध्य है कि उसको क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा, इसको मानेगा। तो ब्रैकेट में लिखो राष्ट्रपति ऐसे इसे पुनर्विचार के लिए भेज सकता है। राष्ट्र पूरा लिखना आप इसे, ठीक है, मैं आधा ही लिखूंगा। राष्ट्रपति इसे पुनर्विचार के लिए भेज सकता है, राष्ट्रपति इसे पुनर्विचार हेतु भेज सकता है, परंतु एक बार अगर मंत्रिपरिषद ने इसे दोबारा भेज दिया, यानी सीधे लिखोगे आप, लेकिन पुनर्विचार के बाद दी गई सलाह पर राष्ट्रपति को कार्य करना होगा, ठीक है, परंतु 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 पुनर्विचार पुनर्विचार के बाद भेजी गई भेजी गई सलाह पर सलाह पर कार्य करना आवश्यक होगा, ठीक है, सलाह पर कार्य आवश्यक होगा। अब सिंपल सी बात मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि अगर राष्ट्रपति को मंत्रिपरिषद सलाह व सहायता करती है तो राष्ट्रपति को एक ऑप्शन दिया गया है कि वो पुनर्विचार करे, और इस सब के सब किसमें है, ये सब आर्टिकल 74 चल रहा है, ठीक है, हमारा 74 इस पे चल रहा है। तो पुनर्विचार के लिए भेज सकता है, लेकिन पुनर्विचार के बाद भेजी गई सलाह पर राष्ट्रपति को आवश्यक रूप से काम करना होगा, वो फिर मना नहीं कर सकता। ये व्यवस्था हमने कब की, बयालीसवें और चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, forty second plus forty fourth constitutional amendment के द्वारा इसको लागू किया गया, ठीक है। तो अब राष्ट्रपति के पास मजबूरी है कि वो मंत्रिपरिषद की सलाह व सहायता पे काम करें। और याद रखना, क्या मंत्रिपरिषद ने कौन सी सलाह दी, कौन सा मशवरा दिया, क्या राष्ट्रपति ने पुनर्विचार के लिए भेजा, इस मैटर पे न्यायालय में कोई भी जांच नहीं होती है। तो नोट करके लिखो, नोट करके नोट करके लिखो, नोट नीचे लिख देना, ऐसी सलाह की न्यायालय में जांच नहीं होती। क्या सलाह दी या नहीं दी या क्या मैटर था, कुछ न्यायालय में नहीं, ठीक है। ऐसी सलाह की न्यायालय में जांच नहीं, ठीक है। अब सिंपल सी बात, पहला क्वेश्चन पूछेगा मंत्रिपरिषद का वर्णन किस अनुच्छेद में किया है, आपका आंसर 74। दूसरा, क्या मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए राष्ट्रपति बाध्यकारी है? बिल्कुल बाध्यकारी है, एक बार वो पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं, अन्यथा वो पुनर्विचार के बाद भले ही चेंजेस करे मंत्रिपरिषद न करे, उस बिल को उसको पास करना होगा, राष्ट्रपति मजबूर है और न्यायालय में कोई भी इसको चुनौती नहीं दी जा सकती। ये आर्टिकल नंबर 74 कहता है, ठीक है। इसी के साथ एक अगला, इसको नोट करने के बाद अगला जो आर्टिकल आता है आर्टिकल नंबर 75 लिख लीजिए, ठीक है। अब आपका इसका आर्टिकल कहां पे याद करना है कहां नहीं करना वो बता दूंगा। देखो आर्टिकल नंबर जो 75 है भारतीय संविधान का, वो क्या कहता है, प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेगा राष्ट्रपति तथा अन्य मंत्रियों की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पे कौन करेगा, राष्ट्रपति। देखो आपको लगता होगा कि मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति कर रहा है, लेकिन सलाह किसकी है, प्रधानमंत्री, और बिना प्रधानमंत्री की सलाह के राष्ट्रपति कुछ भी नहीं कर सकता, ठीक है। तो आर्टिकल नंबर 75 लिखो, प्रधानमंत्री की नियुक्ति, ये कल भी बताया था मैंने आपको, ठीक है, की नियुक्ति अगर पूछता है कि कौन करता है तो सीधे सीधे बता देना राष्ट्रपति। और दूसरा लिखो अन्य मंत्रियों की नियुक्ति, अन्य मंत्रियों की नियुक्ति ये भी कौन करेगा, प्रधानमंत्री की सलाह पे राष्ट्रपति, यानी पीएम की सलाह पर राष्ट्रपति करेगा, ठीक है। इसको भी अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी कौन करेगा? प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति को करना होगा अन्य मंत्रियों की नियुक्ति। अब ये इसमें क्या होता है, एक ये सब 75 के अंदर है, ठीक है। एक तो ये प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, पहला क्वेश्चन। अन्य मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति, दूसरा। अब देखो जैसे मंत्री हो गए, टोटल कितने मंत्रियों की नियुक्ति कर सकता है राष्ट्रपति? मेन क्वेश्चन ये है कि अधिकतम कितने मंत्री हो सकते हैं केंद्रीय मंत्रिपरिषद में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। तो केंद्रीय मंत्रिपरिषद में जो टोटल मंत्री होंगे वो मैक्सिमम टोटल लोकसभा की जितनी सीटें हैं, यानी हमारे देश में लोकसभा की जो सीट है, लोकसभा की कितनी सीटें हैं वो मैं बताऊंगा अभी लोकसभा में, उसका 15% से अधिक नहीं हो सकते, मैक्सिमम 15% हो सकते हैं, ठीक है। तो अगला पॉइंट इसमें लिखना और इसको इंपॉर्टेंट कर देना, मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित कुल मंत्रियों की संख्या 15% से अधिक नहीं हो सकती, ठीक है। क्या लिखोगे? मंत्रिपरिषद में, मंत्रिपरिषद, मंत्रिपरिषद में पूरा लिखना, प्रधानमंत्री सहित, प्रधानमंत्री सहित अन्य मंत्रियों की कुल संख्या, अन्य मंत्रियों की कुल संख्या, कुल संख्या, ठीक है, कितनी हो सकती है आपसे पूछेगा तो आप लोग बता देना लोकसभा के सीट का अधिकतम 15%। तो क्या लिखोगे? 15% से अधिक नहीं हो सकती है। तो ठीक, क्या लिखोगे इसमें? कुल संख्या, इसको नीचे कर दो, लोकसभा के सदस्य का अधिकतम 15%, अधिकतम 15% यानी 15% से ज़्यादा नहीं हो सकते। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि केंद्रीय मंत्रिपरिषद में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं, तो 15% ऑफ लोकसभा मेंबर, ठीक है। इस पॉइंट को याद रखना, वो भी पीएम सहित। सपोज अगर कहीं पे 100 लोकसभा की सीटें हैं तो वहां पे 15 ही सदस्य अधिकतम हो सकते हैं मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित, यानी 14 अलग हो सकते हैं, एक पीएम हो सकता है। तो 15 से कम कितने भी रख सकते हो, लेकिन 15% से कम ज़्यादा आपको नहीं रखना होगा, ठीक है। ये आपको पॉइंट याद रखना है। अब देखिए जो मंत्री होते हैं वो कब तक पद पे बैठे रहते हैं, ये भी आप लोगों से पूछा जाता है। इसको मैं आप लोग मतलब नोट कर लीजिए, मैं इसको इरेज कर रहा हूं। देखो मंत्री जो होता है वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पे बैठे रहता है, जो मैंने कल आपको पद उसमें एक टर्मिनोलॉजी बताई थी। तो लिखो मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। इसका क्या मतलब हुआ? जब तक राष्ट्रपति जाएगा, ठीक है। मंत्री कोई कार्यकाल नहीं होता। अगर कभी पूछेगा मंत्री का कार्यकाल कितना होता है, कोई कार्यकाल नहीं होता है। मंत्री जो होता है राष्ट्रपति के, ये संविधान ने शब्द यूज किया है, ठीक है, प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। इसका क्या मतलब हुआ? जब तक राष्ट्रपति चाहेगा। वैसे राष्ट्रपति कुछ नहीं कर सकता जब तक प्रधानमंत्री किसी राष्ट्रपति से ये न कहे कि, कि आप किसी मंत्री को बर्खास्त करो, पद से हटाओ, तो राष्ट्रपति कुछ नहीं कर सकता। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यटन भले ही लिखा है, लेकिन ये सब प्रधानमंत्री के इशारों पर चलता है, ठीक है। या तो राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री ही कहेगा इसको पद से हटाओ, तो ये भी याद रखना। और याद रखना संसद का कोई भी सदस्य दल बदल कानून के अंदर अगर ऐसा पाया गया कि इस सदस्य ने दल बदल कानून का इस पे आरोप लगाया, यानी कांग्रेस से सीट लड़ा, बीजेपी में शामिल हो गया, यानी दल बदल दिया, अपनी पार्टी के अगेंस्ट कोई काम कर दिया, उसको बोलते हैं दल बदल विरोधी कानून। एक है, मैंने आपको दसवीं अनुसूची बताई थी, याद करना, जब मैं आपको शेड्यूल पढ़ा रहा था भारतीय संविधान के दसवीं अनुसूची में मैंने दल बदल कानून के बारे में जिक्र किया था। बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा दल बदल कानून भारत में लागू हुआ था, ये भी बताया था राजीव गांधी सरकार के समय में, क्योंकि बहुत से लोग पार्टी कहीं से लड़ रहे थे, बाद में कहीं और शिफ्ट हो जा रहे थे। तो ऐसे सदस्य जो जिसपे दल बदल कानून लगता है, यानी जिसपे दल बदल कानून साबित हो गया, उसकी सदन की सदस्यता खत्म हो जाती है, यानी वो अब किसी भी सदन का सदस्य नहीं रहा माना जाता है और ऐसा सदस्य मंत्री नहीं बनता। मैं दल बदल कानून बताऊंगा आपको। तो अगला पॉइंट लिखो, यदि किसी भी संसद के किसी भी सदन के सदस्य पर दल बदल कानून लगता है तो वो मंत्री नहीं रहेगा, ठीक है। यदि यदि किसी सदस्य पर, दोनों में सदनों में से, ठीक है, लोकसभा राज्यसभा, किसी सदस्य पर, और सदस्य कहाँ, लोकसभा प्लस राज्यसभा पर दल बदल कानून लगता है, दल बदल कानून लगता है, तब वह मंत्री नहीं बनेगा, मंत्री नहीं रहेगा, तो वो मंत्री नहीं रह सकता। और दल बदल कानून क्या है, आप खाली ब्रैकेट में यहाँ पे समझने के लिए लिख लीजिए। दल बदल कानून क्या आपका पेपर में मैंने बता रखा है, आप लोग देखना। दल बदल इसको किस अनुसूची में है पूछता है, तो दसवीं अनुसूची में, टेंथ मैंने अनुसूची पढ़ा रखी है, आप लोगों को देख लेना, ठीक है। टेंथ शेड्यूल में कब कब लागू हुआ, फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से लागू, 1985 के आसपास का है, ठीक है। बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस के आसपास का है, बावनवां संविधान संशोधन हुआ था जब संविधान में, तो उसमें दल बदल कानून लागू किया गया था और दल बदल कानून का अंतिम निर्णय करता है लोकसभा का स्पीकर लोकसभा में, ठीक है। ये मैं बताऊंगा आपको, लेकिन अभी आप इतना इसके ब्रैकेट में लिख लेना, मैंने पढ़ा रखा है, अनुसूची देख लेना आप लोग, तो ये रहता है। अब देखिए, ऐसा सदस्य तो मंत्री नहीं बन सकता है। अब मेन जो क्वेश्चन आता है, बहुत पेपर में पूछा जाता है, मंत्री परिषद आखिर किसके प्रति रिस्पॉन्सिबल होगी, जवाबदेह किसके प्रति होगी, उसको किसके प्रति जवाब देना होगा। याद रखना, मंत्री परिषद हमेशा सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति रिस्पॉन्सिबल होती है। पेपर में पूछा जाता है, ऑप्शन राज्यसभा होगा, लोकसभा होगा, संसद होगा, बिल्कुल नहीं जाना किसी को, सिर्फ और सिर्फ लोकसभा। तो अगला पॉइंट लिखो, मंत्री परिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है लोकसभा के प्रति। क्या लिखोगे, मंत्री परिषद ग्रुप ऑफ मिनिस्टर, अभी बताता हूं इसका अर्थ क्या होता है। मंत्री परिषद सामूहिक रूप से, ये मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी यानी रिस्पॉन्सिबल, ठीक है। क्या लिखोगे, उत्तरदायी किसके प्रति उत्तरदायी होती है पूछता है, तो सीधे सीधे आंसर होगा लोकसभा। और आर्टिकल नंबर 75 ये कहता है, मैं नहीं कह रहा हूं, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट करना है, पेपर में आपको घुमाने के लिए पूछा जाएगा। ऑप्शन होगा राज्यसभा, लोकसभा, संसद, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, कुछ ऐसा आएगा। अब आता है मेन चीज, ये सामूहिक रूप से उत्तरदायित्व का मतलब क्या होता है, आखिर इसका अर्थ क्या होता है, ठीक है, वो आप लोग लिख लीजिए, इसका मीनिंग देखिए। मेनली सामूहिक रूप से उत्तरदायित्व का मतलब क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल किसके प्रति है, लोकसभा। सामूहिक मतलब सभी लोग, ऐसा नहीं कि एक आदमी मंत्रिपरिषद का, जितनी पूरी मंत्रिपरिषद का नंबर है वो सब के सब किसके प्रति रिस्पॉन्सिबल होंगे, लोकसभा के प्रति। इसका क्या मतलब होता है, सीधे सीधे इसका अर्थ समझिए। यानी कभी ऐसा हो गया लोकसभा ने इस मंत्रिपरिषद या किसी मंत्री के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित कर दिया। देखो अलग अलग प्रस्ताव होते हैं, अविश्वास का मतलब है हमें इसके इनके इनके प्रति विश्वास नहीं है, यानी अविश्वास प्रस्ताव कब पारित होगा, जब ज्यादा जो टोटल मेजोरिटी है, जो मतलब टोटल नंबर है लोकसभा का, उसमें आधे से ज्यादा सदस्य इनके खिलाफ हो गए और कहा कि हमें इस सरकार पे विश्वास नहीं है। जैसे ही इनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया, यानी हमें विश्वास नहीं है, हम इनके खिलाफ है, आधे से ज्यादा मेंबर, तो सीधे सीधे इन लोगों को क्या करना होगा, रिजाइन देना होगा, यानी त्यागपत्र देना होगा। तो सामूहिक रूप से उत्तरदायित्व का मतलब है जब कभी भी इनके प्रति अविश्वास प्रस्ताव पारित होता है तो मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना होता है, भले ही मंत्री राज्यसभा से क्यों ना आया हो, यानी दोनों सदनों में से मंत्री तो कहीं का भी हो सकता है, राज्यसभा का भी हो सकता है, लोकसभा का भी हो सकता है। तो अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया तो संपूर्ण मंत्रिपरिषद को एक साथ क्या देना पड़ता है, त्यागपत्र। तो लिखो सामूहिक रूप से उत्तरदायित्व का मतलब अविश्वास प्रस्ताव पारित होने पर, अविश्वास प्रस्ताव पारित होने पर, पारित होने पर मंत्रिपरिषद को क्या करना होगा, त्यागपत्र देना होगा। मंत्रियों का जो परिषद है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, मंत्री या ग्रुप ऑफ मिनिस्टर को त्यागपत्र देना होगा, ठीक है, त्यागपत्र देना होगा, ये होता है इसका अर्थ। और कभी-कभी ये क्वेश्चन भी पूछा गया था कि मंत्रिपरिषद का सामूहिक रूप से उत्तरदायित्व होने का क्या अर्थ है। इसका सीधा सीधा मतलब है किसी मंत्री के खिलाफ या मंत्रियों के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया या सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया, हम इस सरकार के साथ विश्वास नहीं है, हमें इस सरकार में विश्वास नहीं है, हम इसके खिलाफ हैं, जैसे ही ये पारित हो जाएगा तो सरकार को ये त्यागपत्र इनको देना होगा। इसका सीधा सीधा अर्थ ये है। साथ ही साथ कभी कभी सामूहिक रूप से उत्तरदायित्व का मतलब ये भी होता है कि देखो मंत्रियों की अलग अलग कैटेगरी होती है, एक मंत्रिमंडल होता है, कैबिनेट मिनिस्टर अभी बताऊंगा, उसके नीचे राज्य मंत्री होते हैं, उसके नीचे उपमंत्री होते हैं। अगर मंत्रिमंडल का कोई निर्णय है, कैसा भी, सबसे बड़े जो मिनिस्टर होते हैं उनके सारे निर्णय पूरे के पूरे मंत्रियों पे लागू होते हैं, यानी पूरे ग्रुप ऑफ मिनिस्टर पे लागू होते हैं। और कोई भी मंत्री अगर मंत्रिमंडल के निर्णय से सहमत नहीं है तो उसको भी त्यागपत्र देना होगा। और ऐसा हुआ भी था, भीमराव अंबेडकर जी ने 1953 में हिंदू कोड बिल था, एक हिंदू कोड बिल आया था, उसके मतलब वो सहमत नहीं थे अपने कैबिनेट से, तो उन्हें त्यागपत्र देना पड़ा। तो वो अलग चीज है, आप लोग ये मान के चलिए अविश्वास प्रस्ताव का मतलब सीधा सीधा इनको क्या करना होता है, त्यागपत्र देना होता है। तो ये क्वेश्चन बहुत आता है, लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। अब अगला चीज आता है, इनको शपथ कौन दिलाता है। तो देखिए इन सबको शपथ दिलाने का कार्य करेगा राष्ट्रपति। तो अगला पॉइंट लिखो, शपथ।
इनको शपथ कौन दिलाएगा? राष्ट्रपति दिलाएगा। अगर कभी पूछता है मंत्रियों को शपथ कौन दिलाता है, प्रधानमंत्री को कौन दिलाता है, राष्ट्रपति। और ये शपथ किस चीज की लेते हैं? पद प्लस उसकी गोपनीयता की, यानी अपने पद के बारे में जो जो उनको रिस्पॉन्स, जो जो बातें बताएंगी प्लस गोपनीयता, यानी चीजों को ऐसे ओपन नहीं करेंगे, ठीक है, गोपनीयता, गोपन रहेंगी चीजें, ऐसे ओपन नहीं करेंगे। तो इस चीज की ये क्या लेते हैं? शपथ लेते हैं मंत्रिपरिषद में, ठीक है। और एक अन्य चीज याद रखना, अगर छह महीने तक ये लोग किसी भी सदन के सदस्य नहीं हैं तो इनको मंत्री बनने का अधिकार चला जाता है, यानी विद इन सिक्स मंथ इनको या तो राज्यसभा का मेंबर बनना होगा या लोकसभा का, ठीक है। तो एक पॉइंट लिखो, छह माह तक अगर किसी सदन का सदस्य नहीं है, किसी भी सदन, किसी भी सदन मतलब लोकसभा प्लस राज्यसभा का सदस्य नहीं बना, नहीं बना तो मंत्री पद नहीं रहेगा, मंत्री पद नहीं रहेगा, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ, जैसे बहुत से लोग क्या करते हैं, सरकार ऐसी मंत्री बना देती किसी को, अगर वो मंत्री छह महीने तक कहीं उपचुनाव होके सीट में नहीं आया, राज्यसभा का मेंबर नहीं बना, तो फिर वो मंत्री नहीं रह सकता है छह महीने के बाद, ठीक है। ये तो था आर्टिकल नंबर 75 के बारे में। आर्टिकल नंबर 76 आता है, वो है महान्यायवादी का, वो लास्ट में पढ़ाऊंगा। आर्टिकल नंबर 77 देख लीजिए, ये खाली बस लिखना है, इसके बारे में डीप नहीं पढ़ना है, ठीक है। Article 77, article number 77 में क्या होता है, जो राष्ट्रपति होता है उसके नाम पे केंद्रीय प्रशासन का कार्य चलता है, यानी नाम किसका होगा, राष्ट्रपति का होगा, यानी भारत सरकार द्वारा कार्यवाहियों का संचालन राष्ट्रपति के नाम पे होगा, ठीक है। तो इसमें लिख लो सिर्फ भारत सरकार द्वारा, भारत सरकार द्वारा कार्यवाहियों का संचालन, यानी जितनी भी भारत सरकार कार्यवाही कर रही है उसका राष्ट्रपति के नाम पे होगा, करेगी सरकार, लेकिन नाम किसका होगा, संचालन राष्ट्रपति के नाम पे। ये नहीं पढ़ना है, ठीक है, आपको इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, राष्ट्रपति के नाम पर। इसका क्या मतलब है, जैसे बहुत जगह आपने सुना होगा राष्ट्रपति महोदय सहर्ष स्वीकृति प्रदान करते हैं, राष्ट्रपति को ये लगा कि राष्ट्रपति ये करते हैं, नाम राष्ट्रपति का होगा, करेगी सरकार। एक ये एक आर्टिकल 78 में कल बता चुका हूं आपको, ठीक है। आर्टिकल 78 क्या है, प्रधानमंत्री द्वारा राष्ट्रपति को क्या मांगना, सूचना मांगने पे राष्ट्रपति को अवगत कराना, यानी ये मैं कल बता चुका हूं प्रधानमंत्री के कर्तव्य राष्ट्रपति के प्रति, क्या लिखोगे, प्रधानमंत्री के कर्तव्य हैं, ये कल बता चुका हूं लास्ट वीडियो में। ये आपको खाली बस इतना याद रखना है, 77 70, ठीक है। ये था आपका क्या, मंत्रिपरिषद। अब देखना आगे को मंत्री कितने प्रकार के होते हैं वो देखना। देखिए आपको लास्ट मंत्रिपरिषद की संरचना, यानी इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, मंत्रिपरिषद में कौन लोग होते हैं, कैसे आते हैं।
अब देखिए मंत्रिमंडल Cabinate अलग होता है, मंत्रिपरिषद यानी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर या ग्रुप ऑफ मिनिस्टर, ये डिफरेंट चीज़ है, दोनों में डिफरेंट होता है। मंत्रिपरिषद क्या होती है? मंत्रिपरिषद टोटल अपने आप में क्या होता है, जितने भी मंत्री होते हैं ऊपर से नीचे तक उसके अंदर सब आ जाते हैं, ठीक है। तो ये तीन भागों में आप लोग इसको बांटोगे। सबसे पहले लिखोगे आप Cabinate मंत्री, अखबारों में सुना होगा, न्यूज में सुना होगा, आज पता भी चल जाए कि होते क्या हैं, ठीक है। Cabinate मंत्री, ये भी मंत्रिपरिषद का हिस्सा है। दूसरे आते हैं अपने आप में राज्य मंत्री। राज्य मंत्री का मतलब किसी स्टेट के मिनिस्टर मत समझना, बहुत से लोग जिसकी पॉलिटिकल साइंस नहीं होती है वो राज्य मंत्री को ही उत्तर प्रदेश उत्तराखंड के मंत्री समझने लग जाएंगे, हम केंद्र का पढ़ लें। और तीसरा होता है उपमंत्री। क्या लिखोगे? उपमंत्री। इसको ऐसे ही बनाना है, ठीक, उपमंत्री। देखो तीन चीजें हैं, Cabinate मंत्री, राज्य मंत्री और उपमंत्री। अब ये टोटल मिला के क्या बन गया? मंत्रिपरिषद बन गया। ध्यान रखना, नोट करना, यहाँ पे लिख लो आप एक जगह पे नोट करके ब्रैकेट में उप प्रधानमंत्री ऐसे लिखना, उप प्रधानमंत्री कॉमा राज्य मंत्री व उपमंत्री का उल्लेख संविधान में नहीं है, इनको संविधान में कहीं जगह नहीं मिली, ठीक है। ये तो बनाए गए हैं प्रथा के रूप में, लेकिन उप, उप प्रधानमंत्री, राज्य मंत्री और उपमंत्री का उल्लेख संविधान में नहीं है, ये लिख लो आप। देखिए मंत्री तीन प्रकार के होते हैं मंत्रिपरिषद में, Cabinate मंत्री, राज्य मंत्री, उपमंत्री। और ये जो सबके सब कैटेगराइज किए गए हैं, इनका पद, इनका वेतन, इनका पॉलिटिकल वैल्यू, राजनीतिक महत्व, उसके क्रम में, यानी सबसे बड़ा पद इसका मतलब इसका होगा, पॉलिटिकल वैल्यू सबसे ज्यादा इसकी होगी, इसका वेतन सबसे अच्छा होगा इनके कंपैरिजन में, यानी ये ऐसे बढ़ रहा है, सबसे आगे फिर ये फिर ये। तो इसके ब्रैकेट में आप लोग लिखो पदक्रम, वेतन और राजनीतिक महत्व के आधार पर अंतर किया गया है। क्या लिखोगे? पदक्रम, ऊपर लिखना आप लोग कहीं पे अलग से, यहाँ पे लिख लो ब्रैकेट में पदक्रम ऑब्लिक वेतन कॉमा राजनीतिक महत्व के आधार पर, के आधार पर अंतर किया गया है, के आधार पर अंतर। लेकिन सबका प्रधान कौन होगा? इन सबका प्रधान कौन होगा? प्राइम मिनिस्टर, यानी प्रधानमंत्री, इनका क्या होगा? प्रधान होगा। तो जैसे आपने मंत्रिपरिषद की संरचना लिखी, आपने ऊपर ही ब्रैकेट में लिखना है इनका पदक्रम, यानी इसका जो पोस्ट है, वेतन है, सैलरी है, पॉलिटिकल वैल्यू, उसके आधार पर डिफ्रेंसिएशन किया गया है। सबसे ऊपर होता है Cabinate मंत्री, उसके नीचे होते हैं राज्य मंत्री, उसके बाद आते हैं उपमंत्री। देखो Cabinate मंत्री कौन होते हैं? केंद्र सरकार के सबसे बड़े मंत्रालय जिनके पास होते हैं, यानी सबसे महत्वपूर्ण मंत्री मंत्री जिसको बनाया जाता है, बड़े बड़े मंत्रालय, उनको सब Cabinate मंत्री के अंदर आता है। जैसे इसमें जैसे किसी के पास गृह मंत्रालय होगा, ठीक है, जैसे अभी राजनाथ सिंह जी है, किसी के पास फाइनेंस मिनिस्ट्री होगी, वित्त मंत्रालय, जैसे अभी निर्मला निर्मला सीतारमन जी हैं, किसी के पास अपने आप में रक्षा मंत्रालय होगा, ठीक है, गृह मंत्री तो अमित शाह जी हैं, ठीक है, गृह मंत्री आप अमित शाह जी करना वो पहले थे। रक्षा मंत्री अपने आप में कौन है? राजनाथ सिंह जी है, जबकि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी हैं। इसके अलावा कोई विदेश मंत्रालय जिसके पास होता है, जैसे जयशंकर जी हैं भी, विदेश मंत्रालय, ठीक है, एक्सट्रैक्ट करो ये। तो ये क्या हो गए, इनके पास बड़े बड़े मंत्रालय, गृह, वित्त, रक्षा, विदेश, इस प्रकार के मंत्रालय जिसके पास होते हैं वो सब के सब Cabinate मंत्री के अंदर आते हैं और ये Cabinate के सदस्य होते हैं। दूसरा पॉइंट लिखो इसमें, Cabinate सदस्य, Cabinate सदस्य यानी Cabinate के क्या होते हैं, मेंबर होते हैं, प्लस उसकी बैठकों में भाग लेते हैं। और Cabinate क्या होती है, सरकार की सबसे बड़ी संस्था होती है जो डिसीजन लेती है, ठीक है, उसकी बैठक में भाग लेते हैं, उसकी बैठक में भाग लेते हैं, ठीक है। Cabinate सदस्य होते हैं, उसकी बैठक में ये अपने आप में क्या लेते हैं, भाग लेते हैं। और इनका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है टोटल केंद्र सरकार की होती है, यानी एक भी Cabinate मंत्री कुछ करता है पूरे केंद्र सरकार के अंदर रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है। तो बहुत बड़े मंत्रालय, बड़ा पद, बहुत बड़ी राजनीतिक वैल्यू, बड़े बड़े वो होते हैं इनके पास, और Cabinate के सदस्य होते हैं। साथ ही साथ उसकी बैठक में भाग लेने का जो अधिकार होता है वो किसको होता है, Cabinate के मंत्रियों का। और Cabinate क्या होती है, निर्णय लेने वाली सबसे बड़ी संस्था होती है सरकार के स्तर पर। उसके नीचे जो आते हैं वो राज्य मंत्री आते हैं। राज्य मंत्री किस प्रकार से होते हैं, देखिए ये क्या करते हैं बेसिकली, या तो इनके हेल्पर टाइप के होते हैं Cabinate मंत्रियों के, यानी या तो ये Cabinate मंत्री की हेल्प करेंगे या इनको कोई स्वतंत्र मंत्रालय या विभाग दे दिया जाएगा और कहा जाएगा कि आप इसको देखो, होगा वो Cabinate मंत्री के ही नीचे। तो इसके राज्य मंत्री के अंदर क्या लिखना है आपको, मंत्रालय और विभाग का इनके पास स्वतंत्र प्रभार हो सकता है, यानी इनके अंदर कोई मंत्रालय दे दिया इंडिपेंडेंट रूप से, आपसे कहा काम करो जैसे Cabinate मंत्री करता है, लेकिन करेगा मतलब Cabinate मंत्री नहीं होगा, ठीक है। मंत्रालय ऑब्लिक विभाग का स्वतंत्र प्रभार हो सकता है इनके पास। जैसे अब कोई मंत्रालय है, जैसे गृह मंत्रालय है, होम मिनिस्ट्री, उसके अंदर पुलिस एक विभाग है, ऐसे ही फाइनेंस मिनिस्ट्री है, उसके अंदर टैक्सेशन वाला कोई विभाग होता है, कर वगैरह विभाग होता है, तो उन विभागों के मंत्री होते हैं, ठीक है। तो मंत्रालय के अंदर विभाग होते हैं, यानी मंत्रालय होगा सबसे बड़ा, उसके नीचे अलग अलग विभाग, यानी एक मंत्रालय के अंदर बीस बीस पच्चीस पच्चीस तीस तीस विभाग हो सकते हैं, उन विभागों के मंत्री बना दिया जाएगा, या कोई मंत्रालय का काम दे दिया जाएगा कि बोला Cabinate मंत्री की तरह तू भी काम कर, लेकिन Cabinate के मंत्री नहीं होते हैं, ठीक है। मंत्रालय और विभाग का इसका स्वतंत्र प्रभार होगा। दूसरा, Cabinate मंत्री के सहयोगी होते हैं, लिखो Cabinate मंत्री के सहयोगी, Cabinate मंत्री के सहयोगी होते हैं ये लोग, ठीक। और Cabinate में भाग नहीं लेते हैं, लिखो Cabinate में भाग विशेष अवसर पर लिया जाएगा जब इनको बुलाया जाएगा। Cabinate में भाग कुछ विशेष अवसरों पे लेते हैं जब इनके विभाग का मामला आएगा, ठीक है, कुछ विशेष अवसर पे, विशेष अवसर पे, ठीक है, ये उसके नीचे होते हैं। तीसरा आता है आपका उपमंत्री। उपमंत्री उससे भी नीचे, इसको पास कोई विभाग नहीं, कोई स्वतंत्र प्रभार नहीं होगा, ये इनकी हेल्प करने के लिए होते हैं, यानी कोई स्वतंत्र प्रभार नहीं होता है, कोई Cabinate में भाग नहीं लेते हैं, अपने आप में सिर्फ ये इनके सहयोगी होते हैं। तो उपमंत्री लिखो, Cabinate, Cabinate में भाग नहीं, में भाग नहीं लेते हैं। दूसरा, मंत्रालय ऑब्लिक विभाग का स्वतंत्र प्रभार नहीं होता है, ठीक है, स्वतंत्र मतलब प्रभार यानी इंडिपेंडेंट रूप से काम नहीं कर सकते हैं, प्रभार नहीं, बस ये क्या होते हैं, सहयोगी होते हैं। तो तीसरा पॉइंट लिख लो आप, Cabinate मंत्री के सहयोगी होते हैं, उसी के नीचे लिख लेना है यहाँ Cabinate मंत्री के सहयोगी होते हैं। तो ये पूरा का पूरा अपने आप में क्या बनता है, मंत्रिपरिषद यानी ग्रुप मिनिस्टर ऑफ काउंसिल बनता है। अब दूसरा चीज मैंने बताया कि मंत्रिपरिषद यानी ग्रुप ऑफ काउंसिल अलग है, Cabinate मंत्री अलग। देखो वो इसके अंदर Cabinate मंत्री होता है, यानी इन सबको मिला दोगे तो मंत्रिपरिषद बनेगी, इंडिपेंडेंट रूप से इसको बनाओगे तो ये इससे छोटा होगा, इसके कंपेरिजन में कुछ ही मंत्री होंगे यहाँ, दस बार, चार पांच आठ दस जितने भी होते हैं बड़े बड़े, ठीक है। ये आपका क्या था, मंत्रिपरिषद। अब देखिए मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल का एक आपको बहुत फेमस क्वेश्चन बताता हूं, पेपर में आता है। मंत्रिपरिषद का वर्णन तो बहुत जगह मिलेगा संविधान में, नोट करके लिखो, मंत्रिमंडल का वर्णन केवल एक जगह, मंत्रिमंडल Cabinate का वर्णन संविधान में एक जगह है, संविधान में केवल एक जगह, केवल एक बार, मतलब केवल एक बार। और ये कहां पे किया गया है, आर्टिकल नंबर 352 में, आर्टिकल 352 में इसका हमने वर्णन किया। बहुत आता है पेपर में क्वेश्चन कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में एकमात्र बार मंत्रिमंडल का प्रयोग किया गया, आप बताओगे आर्टिकल नंबर 352। ये मैं पढ़ाऊंगा आपको, ये नेशनल इमरजेंसी को लेके है, राष्ट्रीय आपातकाल को लेके है, ये जब आएगा तब बताऊंगा, लेकिन अभी आप नोट करके लिखो, सिर्फ यही है इसका वर्णन, ठीक है। अब आपका टोटल मंत्रिपरिषद कंप्लीट हो गया। लास्ट हेडिंग डाल लीजिए जो टॉपिक से सिलेबस से हटके है आपका, महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल। क्या लिखोगे, महान्यायवादी, एजी बोलते हैं इसको, ठीक है, अटॉर्नी जनरल। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में आते रहता है बीच बीच में। इसमें क्वेश्चन लिखो, सबसे पहला पूछता है किस अनुच्छेद में इसका वर्णन किया गया, तो लिख लो article 76, article 76 ये बहुत आता है पेपर में कि भारत के किस अनुच्छेद में महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल का वर्णन किया गया, आप बता दोगे article 76 सिक्स में, ठीक है। इसकी नियुक्ति कौन करता है, दूसरा क्वेश्चन पूछता हूं, नियुक्ति कौन करेगा, राष्ट्रपति।
राष्ट्रपति इसकी क्या करेगा, नियुक्ति करेगा, ठीक है। ये क्वेश्चन भी बहुत पूछता है। और ये जो नियुक्ति होगा ये अपने आप में सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश बनने लायक इंसान होना चाहिए, यानी इसकी क्वालिफिकेशन, इसकी योग्यता, इसकी एलिजिबिलिटी इतनी होनी चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश ये बन सके। तो ब्रैकेट में लिखो एससी यानी सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश जज, ठीक है, बनने योग्य। ऐसा ही व्यक्ति अटॉर्नी जनरल बनेगा जो सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश बनने योग्य हो, ठीक है। अब सबसे मेन चीज आती है कि ये आदमी होता क्या है। ये होता है भारत सरकार का सबसे बड़ा विधि सलाहकार। ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछता है, भारत सरकार का सबसे बड़ा विधि सलाहकार कौन होता है? महान्यायवादी, ब्रैकेट में अटॉर्नी जनरल लिख लेना। स्टेट का अलग होता है, स्टेट में महाधिवक्ता वगैरह आ जाएगा, वो मैं आपको बताऊंगा। अभी आप लोग सिर्फ भारत सरकार का ये महान्यायवादी याद रखना। तो लिखो भारत सरकार का सर्वोच्च विधि सलाहकार, अभी बताता हूं क्या है, ठीक है। भारत सरकार का सर्वोच्च विधि सलाहकार, भारत सरकार का सर्वोच्च विधि सलाहकार यानी एडवाइजर होता है कानून के मामले में। अब ये एक प्रकार से सोचा जाए, रफली बताता हूं, भारत सरकार का वकील होता है। वकील भारत सरकार के जितने भी मामले होते हैं न्यायालय में, जब सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट वगैरह भारत सरकार से किसी मामले में जवाब मांगती है तो बेसिकली इसी को भेजा जाता है सरकार का पक्ष रखने के लिए। महान्यायवादी ही सरकार का पक्ष रखता है, सरकार का सबसे बड़ा विधि सलाहकार होता है, भारत सरकार का वकील होता है, इसको मान के चलिए। और अंतिम पॉइंट इसका ये याद रखना, ये भारत क्षेत्र के अंदर किसी भी न्यायालय में, पूरे भारतवर्ष के अंदर वहां क्या कर सकता है, सुनवाई का अधिकार रखता है। क्वेश्चन भी पूछता है, भारत सरकार के, भारत की सीमा के अंदर सभी जगह सुनवाई का अधिकार रखने वाला कौन होता है? महान्यायवादी। तो अगला पॉइंट लिखो, भारत के अंदर सभी न्यायालय में, भारत के अंदर सभी न्यायालय में सुनवाई का अधिकार रखता है, सुनवाई का अधिकार रखता है, ठीक है। इसको राइट होता है कि भारत सरकार के, भारत, पूरे भारतवर्ष में कहीं भी जाके ये न्यायालय में सुनवाई का क्या रख सकता है, अपने आप में अधिकार रख सकता है। और इसका जो कार्यकाल होता है वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत रहता है, यानी जब तक राष्ट्रपति चाहे तब तक ये पद पे बना रहता है, ठीक है। तो कार्यकाल लिख लीजिए, वही राष्ट्रपति के, कोई फिक्स नहीं होता है, ऐसा नहीं दो साल तीन साल इस टाइप का नहीं, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, यानी जब तक राष्ट्रपति चाहेगा तब तक ये पद पे बैठा रहेगा। और इसके जो पारिश्रमिक मिलती है, इसको जो एक प्रकार का पैसा वगैरह मिलता है, उसका निर्धारण भी राष्ट्रपति करता है। तो पारिश्रमिक लिख लीजिए आप इसको, पारिश्रमिक डैश राष्ट्रपति द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित, ठीक, ये होता है टोटल अपने आप में महान्यायवादी के बारे में। ध्यान रखना आर्टिकल नंबर 76 नियुक्ति राष्ट्रपति, भारत का सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश बनने योग्य होना चाहिए, भारत सरकार का सर्वोच्च विधि सलाहकार होता है, भारत के अंदर सभी न्यायालय में सुनवाई का अधिकार है, राष्ट्रपति के प्रयास प्रसाद पर्यटन पद पर बैठता है, पारिश्रमिक राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित होता है। टोटल का टोटल नोट कर लीजिए, ठीक है। ये था आपका संघ की कार्यपालिका। कैसा लगा, कितना पसंद आएगा जरूर बताना। संघ की कार्यपालिका आपका कंप्लीट होता है, आने वाली क्लिप भी देख लेना। फिर मिलते हैं अगले सेशन में। Thank you.
नमस्ते, मैं Gaurav Chaudhary Gujjar from Roorkee Haridwar. Study with Yogesh एक नाम नहीं ब्रांड है, ब्रांड एक ऐसा ब्रांड जिसकी वैल्यू मेरे जीवन में कभी कम नहीं होगी और आने वाले समय में यह ब्रांड उत्तराखंड के हर उस घर में चमकेगा जिसके दीपक पूरे उत्तराखंड वर्ष को एक दिन प्रकाशित करेंगे और पूरे उस दिन पूरे उत्तराखंड में दिवाली होगी, जिसका सेलिब्रेशन हम सब मिलकर योगेश भैया के साथ करेंगे। अंत में एक ही बात कहूँगा कि हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। हंगामा फैलाना मेरा मकसद नहीं, मेरे सीने में ना सही तेरे सीने में सही, लगी हो ये आग, ये आग लगनी चाहिए, ये आग लगनी चाहिए। धन्यवाद।
नमस्कार सर। सर सबसे तो पहले मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहता हूँ कि आप हमें इतनी फ्री में वीडियो प्रोवाइड करा रहे हो सर इतनी। और सर मैं आपसे इतनी उम्मीद करता हूँ कि सर मैं कंटिन्यू आपकी वीडियो देखते रहूँगा तो एक दिन मेरा ही नहीं, इस ग्रुप में जितने लोग हैं सबका सिलेक्शन पक्का है सर। सर आपका बहुत बहुत थैंक यू सर।